दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि किस कारण से कुछ लोगों की मृत्यु बहुत कम उम्र में ही हो जाती है, जबकि कुछ लोग बहुत लंबे समय तक जीते हैं? गरुड़ पुराण में अकाल मृत्यु के विषय में क्या कहा गया है और क्या अकाल मृत्यु के बाद आत्मा को सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है? अकाल मृत्यु के बाद आत्मा कहाँ जाती है, उसके साथ क्या क्या होता है, किन कारणों से अकाल मृत्यु का योग बनता है और हिंदू धर्म ग्रंथों में अकाल मृत्यु से बचने के क्या उपाय बताए गए हैं। आज की इस वीडियो में अकाल मृत्यु से जुड़े इन्हीं सब प्रश्नों के उत्तर जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल वैदिक ज्ञान संगम में। आपसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय श्री नारायण लिखकर परमात्मा को अपना आभार व्यक्त करें। दोस्तों, प्रत्येक व्यक्ति को परमात्मा की ओर से एक निश्चित आयु मिली हुई है। पूर्व जन्म के कर्मों के कारण यदि व्यक्ति कम उम्र में ही हत्या, आत्महत्या, दुर्घटना या रोग से मृत्यु को प्राप्त होता है तो उसे अकाल मृत्यु कहते हैं। दोस्तों, इंसान के जन्म से लेकर मृत्यु को प्राप्त होने तक और फिर मृत्यु के बाद उस आत्मा का स्वर्ग या नर्क में जाने के बाद पुनः जीवन प्राप्त करने की प्रक्रिया को हिंदू धर्म शास्त्रों में 7 चरणों में बांटा गया है। इसका अर्थ यह हुआ कि जो आत्मा एक बार शरीर धारण करती है उसे दूसरा शरीर प्राप्त करने से पहले इन 7 चरणों से गुजरना पड़ता है। इसी को जीवन चक्र कहते हैं। दोस्तों, वो आत्माएं जो इन सातों चरणों को पूरा नहीं कर पाती बहुत कष्ट पाती हैं। अकाल मृत्यु को प्राप्त होने से यह क्रम बिगड़ जाता है। जिन व्यक्तियों की मृत्यु प्राकृतिक कारणों से होती है उनकी आत्मा भटकती नहीं है और नियमानुसार उनके जीवन के 7 चरण पूरे हो चुके होते हैं। लेकिन जिन लोगों की अकाल मृत्यु दुर्घटना, आत्महत्या या अन्य कारणों से होती है वो चक्र को पूरा नहीं कर पाते, जिस कारण उनकी आत्मा बीच में ही रह जाती है। दोस्तों, गरुड़ पुराण में अकाल मृत्यु के बाद आत्मा का क्या होता है, इसका विस्तार से वर्णन किया गया है। अकाल मृत्यु तो कई तरह से हो सकती है, परंतु क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर जो लोग डिप्रेशन और तनाव के कारण अपने हाथों से ही अपने प्राण ले लेते हैं, क्या मरने के बाद उनको सुकून मिल पाता है? आत्महत्या को गरुड़ पुराण और अन्य धर्मशास्त्रों में निंदनीय माना गया है, क्योंकि धर्मशास्त्रों के अनुसार कई योनियों के बाद जाकर दुर्लभ मानव जीवन मिलता है। ऐसे में उसे व्यर्थ गवा देना मूर्खता और अपराध है। हिंदू वैदिक ग्रंथों में आत्मघाती मनुष्यों के बारे में इस श्लोक में स्पष्ट कहा गया है। असूर्या नाम ते लोका अंधेन तमसावृता तास्ते प्रेत्यानिभगच्छन्ति ये के चात्महनो जना। अर्थात आत्महत्या करने वाले मनुष्य मृत्यु के बाद अज्ञान और अंधकार से परिपूर्ण सूर्य के प्रकाश से हीन असूर्य नामक लोक को जाते हैं।
जो व्यक्ति आत्महत्या करता है उसकी आत्मा को चारों ओर अंधेरा ही दिखाई देता है तथा वह मृत्युलोक में ही भटकती रहती है और अनेकों कष्ट पाती है। गरुड़ पुराण में इस प्रेत योनि में मिलने वाले कष्टों के बारे में लिखा है कि उसे प्यास तो लगती है पर पानी पी नहीं पाता, भोजन तो सामने रहता है पर वह खा नहीं पाता, हमेशा ही भूख और प्यास से व्याकुल रहता है। न ही उसे स्वर्ग या नर्क में जाने को मिलता है और न ही उसे किसी योनि में जन्म मिलता है। ऐसी प्रेत आत्मा अनिश्चित काल तक ऐसे ही भटकती और कष्ट पाती रहती है। ऐसी आत्माओं को तब तक ठिकाना नहीं मिलता जब तक कि उनका समय चक्र पूर्ण नहीं हो जाता। इसीलिए आत्महत्या करने के बाद जो जीवन मिलता है वो कई गुना ज्यादा कष्टकारी होता है। दोस्तों, आपने भी भूत प्रेत के बारे में बहुत कुछ सुना होगा। जिसका कोई वर्तमान न हो, केवल अतीत ही हो, उसे भूत कहा जाता है और अतीत में अटकी आत्मा भूत बन जाती है। जीवन न अतीत है और न भविष्य, वह सदा वर्तमान है। जो वर्तमान में है वह मुक्ति की ओर अपने आप ही बढ़ रहा है, परंतु जो आत्मा अतीत में अटक गई है वो अनिश्चित काल के लिए प्रेत योनि को प्राप्त होती है। दोस्तों, मान्यताओं के अनुसार जब कोई स्त्री प्रसव से मरती है तो चुड़ैल बन जाती है। जो स्त्री बुरे कर्मों वाली होती है, मरने के बाद उसकी आत्मा डायन बनती है। ऐसी आत्माओं को मुक्ति न मिलने की वजह है उनके सगे संबंधियों द्वारा उनके निमित्त श्राद्ध न किया जाना। इसी तरह जब कोई पुरुष मरता है तो वह भूत, ब्रह्म राक्षस या वेताल हो जाता है। जो व्यक्ति भूख प्यास और संभोग सुख ना मिल पाने से मरता है, अवश्य ही वह भूत बनकर भटकता है। और जो व्यक्ति दुर्घटना और आत्महत्या आदि से मरता है वह भी भूत बनकर भटकता है। ऐसे व्यक्तियों की आत्मा को तृप्त करने के लिए श्राद्ध और तर्पण किया जाता है। जो लोग अपने स्वजनों और पितरों का श्राद्ध और तर्पण नहीं करते, वे उन अतृप्त आत्माओं द्वारा परेशान होते हैं। दोस्तों, आत्मा के तीन स्वरूप माने गए हैं, जीवात्मा, सूक्ष्मात्मा और प्रेतात्मा। जो भौतिक शरीर में वास करती है उसे जीवात्मा कहते हैं। यह आत्मा जब सूक्ष्मतम शरीर में प्रवेश करती है तब उसे सूक्ष्मात्मा कहते हैं। लेकिन जब यही जीवात्मा वासना और कामनामय शरीर में निवास करने लगती है तो उसे प्रेतात्मा कहते हैं। दोस्तों, कुछ जानकारों का मत है कि कुछ लोगों की जन्म कुंडली में अल्पायु लिखी होती है, यह उनके पूर्व जन्म का कर्म होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अकाल मृत्यु को टाला जा सकता है।
इसके लिए आपको ज्योतिष की मदद लेनी चाहिए। चलिए जानते हैं उन ज्योतिष शास्त्र के उपायों को जिनसे अकाल मृत्यु को टाला जा सकता है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुंडली का छठा भाव रोग का तथा आठवां भाव मृत्यु का और 12वां भाव शारीरिक व्यय व पीड़ा का भाव माना जाता है। यदि किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली के लग्न में मंगल हो और उस पर सूर्य या शनि की दृष्टि हो तो उस व्यक्ति की मृत्यु किसी दुर्घटना में होने की आशंका अधिक रहती है। दोस्तों, अकाल मृत्यु से बचने का उपाय भी हमारे धार्मिक ग्रंथों में बताया गया है। यदि किसी जातक की कुंडली में अकाल मृत्यु का योग होता है तो उस व्यक्ति को भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए। शिवजी की पूजा करने से अकाल मृत्यु से छुटकारा मिलता है। वहीं अकाल मृत्यु का भय हो तो जातक को जल में तिल और शहद मिलाकर हर सोमवार को भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। इसी के साथ ही महामृत्युंजय मंत्र और ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करना चाहिए। यह सारे उपाय व्यक्ति को पूर्ण श्रद्धा एवं आस्था से करना चाहिए, अन्यथा इन उपायों का कोई फल नहीं मिलता। यदि किसी व्यक्ति को अकाल मृत्यु का भय हो तो उसको मंगलवार और शनिवार को काले तिल और जौ का आटा तेल में गूंथकर एक मोटी रोटी पका लेना चाहिए। उसके बाद गुड़ और तेल में वह रोटी मिलाकर जिस भी व्यक्ति की अकाल मृत्यु की आशंका हो उसके सिर से 7 बार उस रोटी को उतारकर उसे भैंस को खिला देना चाहिए। दोस्तों, भैंसा यमराज का वाहन है। ऐसा माना जाता है कि इससे अकाल मृत्यु का भय खत्म हो जाता है। इसके अलावा जिस व्यक्ति को बिना कारण ही मृत्यु का भय सताता हो तो उसे गुड़ और आटे के गुलगुले बनाकर अपने सिर से 7 बार उतारकर चील या कौए को खिला देना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक अकाल मृत्यु से बचने के लिए जातक को शनिदेव की पूजा करनी चाहिए।
हिंदू धर्म ग्रंथों में शादी को एक पवित्र रिश्ता माना गया है। इस रिश्ते में शारीरिक संबंध से ज्यादा आध्यात्मिक जुड़ाव को महत्व दिया गया है। लेकिन आज कलयुग के दौर में यह रिश्ता भी बहुत बदल गया है। इंटरनेट और फोन के इस युग में इस रिश्ते में भी स्वार्थ और काम वासना अधिक प्रबल हो गई है। आजकल पुरुष अपनी पत्नी होने के बावजूद दूसरी महिलाओं की ओर जल्दी आकर्षित हो जाते हैं। एक कहावत तो आपने भी सुनी होगी, अपने बच्चे और दूसरे की पत्नी ज्यादा अच्छे लगते हैं। अक्सर लोगों का मन अपनी पत्नी से शारीरिक संबंध बनाते बनाते ऊब जाता है। जब वे अपनी पत्नियों से संतुष्ट नहीं होते हैं तो वे किसी और की पत्नी को बुरी नजर से देखने लगते हैं। ऐसे में दूसरे की स्त्री उन्हें अच्छी लगने लगती है और वो उससे संबंध बनाने का प्रयास करते हैं। दूसरी स्त्रियों की यौन चाहत रखने वाले लोग अपनी पत्नियों से बच बचाकर या झूठ बोलकर दूसरी स्त्रियों के साथ अवैध संबंध रखते हैं।
आश्चर्य तो तब होता है जब ऐसा करने में वे गर्व भी महसूस करते हैं। दोस्तों, यह वीडियो इसी विषय पर है। हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि दूसरे की पत्नी पर बुरी नजर डालने वालों को नर्क में क्या सजा मिलती है, इस बारे में गरुड़ पुराण और मनुस्मृति में क्या लिखा है। इसके साथ ही हम आपको पौराणिक काल के दो उदाहरण भी बताएंगे, जिसमें स्त्री को उसकी अनुमति के बिना छूने से व्यक्ति के सारे पुण्य पाप में बदल गए थे, जिसका वर्णन रामायण और भागवत पुराण में किया गया है। गरुड़ पुराण में पराई स्त्री को देखकर मन में बुरे विचार लाने पर नर्क में जो सजाएं दी जाती हैं। दोस्तों, इतिहास गवाह है, रामायण के रावण से लेकर महाभारत के दुर्योधन तक, चाहे वह कितना भी ताकतवर क्यों ना हो, जो भी महिलाओं पर बुरी नजर रखेगा और उनका अपमान करेगा, उसका पतन होना निश्चित है। अक्सर लोग दूसरी स्त्री के बारे में बुरे विचार रखते हैं और उन्हें लगता है कि कोई भी उन्हें देख नहीं रहा है। उन्हें यह पता ही नहीं होता कि उनके इस पाप कर्म को भी चित्रगुप्त लिखते हैं। शास्त्रों के अनुसार किसी पराई स्त्री के साथ संभोग करना महापाप माना जाता है। जो लोग किसी स्त्री के ऊपर बुरी नजर रखते हैं या जो पराई स्त्री के साथ यौन संबंध बनाने के बारे में सोचते हैं, ऐसे मनुष्यों को जयंती नामक नर्क में डाल दिया जाता है, जहां उन्हें अलग अलग तरह से भयंकर दंड दिए जाते हैं। गरुड़ पुराण में अलग अलग आयु की कन्याओं और स्त्रियों के साथ संबंध बनाने वालों के लिए विभिन्न प्रकार की सजाओं का उल्लेख मिलता है। ये सजाएं इतनी भयंकर हैं कि कोई उन्हें विस्तार पूर्वक सुने तो निश्चित ही पाप कर्मों से दूरी बना लेगा। दोस्तों, गरुड़ पुराण और मनुस्मृति में कन्याओं और पराई स्त्रियों के साथ संबंध बनाने पर मिलने वाली जिन सजाओं का वर्णन किया गया है, उसे बताने से पहले आइए आपको एक संक्षिप्त कथा सुनाते हैं, जिसे सुनकर आप जान जाएंगे कि पराई स्त्री से जबरदस्ती संबंध बनाने पर त्रिलोक का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति भी कैसे निर्बल हो जाता है। दोस्तों, दक्षिण भारत के शास्त्रों में राक्षस कंभ और भगवान दत्तात्रेय की एक कथा का वर्णन मिलता है। इस कथा के अनुसार राक्षस कंभ की कठोर तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शंकर ने उसे अजेय होने का आशीर्वाद दे दिया। इस वरदान के कारण राक्षस कंभ को हराने वाला तीनों लोकों में कोई नहीं था। उसने स्वर्ग लोक पर आक्रमण किया और देवताओं पर विजय प्राप्त कर ली। सभी देवता भागकर भगवान दत्तात्रेय के पास इस समस्या का हल पूछने गए। दत्तात्रेय ने मुस्कुराते हुए इंद्रदेव से कहा, हे इंद्र, कुछ भी करके राक्षस कंभ को मेरे पास भेजो। अगर आप ऐसा कर सके तो आपकी समस्या का अंत निश्चित है। देवराज इंद्र ने वैसा ही किया और कंभ को उकसा के भगवान दत्तात्रेय के पास भेज दिया। उस समय देवी लक्ष्मी भगवान दत्तात्रेय के साथ बैठी थीं, जिन्हें देखकर राक्षस मंत्रमुग्ध हो गया और उनका अपहरण कर उन्हें अपने साथ ले गया। इस दौरान भगवान दत्तात्रेय ने राक्षस कंभ को रोकने का प्रयास नहीं किया। ऐसा देख देवराज इंद्र और भी डर गए। देवेंद्र ने पूछा, यह सब क्या हो रहा है? आप कुछ करते क्यों नहीं? क्या आप भी इस राक्षस को हरा नहीं सकते? तब भगवान दत्तात्रेय ने कहा, यह सब कुछ तुम्हारे कारण हुआ। तुम जाओ और देवी लक्ष्मी को सुरक्षित ले आओ। इंद्र ने कहा, कंभ पर भगवान शंकर का आशीर्वाद है, देवता उसे हरा नहीं सकते। तब भगवान ने कहा, राक्षस कंभ ने भावनाओं में बहकर एक स्त्री की इच्छा के विरुद्ध उसका अपहरण किया। अब उसके सारे पुण्य पाप में बदल गए हैं। वह बहुत असहाय और कमजोर हो गया है। तो यही सही समय है, उस पर आक्रमण करो और देवी लक्ष्मी के साथ इंद्रलोक प्राप्त करो। राक्षस कंभ इतना निर्बल हो गया कि देवराज इंद्र ने उसे आसानी से पराजित करके स्वर्ग फिर से प्राप्त कर लिया। इस कथा का सार यह है कि चाहे राक्षस कंभ हो या त्रिलोक विजेता रावण जैसे असीम शक्तिशाली व्यक्ति, जब भी कोई स्त्री का अपमान करता है तो उनके सारे पुण्य नष्ट हो जाते हैं और उनका पतन सुनिश्चित हो जाता है। जो पराई स्त्री के प्रति वासना रखता है वह पाप का दोषी है, और जो लोग उन जैसे लोगों का समर्थन करते हैं वे भी पाप के पात्र हैं। दोस्तों, आइए अब आपको पराई स्त्रियों के बारे में बुरा सोचने पर गरुड़ पुराण और मनुस्मृति जैसे धर्म ग्रंथों में जो लिखा गया है उसे बताते हैं। गरुड़ पुराण के अनुसार यमराज ने मर्यादा का उल्लंघन कर किसी अन्य स्त्री के साथ यौन संबंध बनाने वाले व्यक्ति को कड़ी सजा देने का विधान बनाया है। ऐसे पुरुष की आत्मा को दहकते लोहे के खंभे, जिसका तापमान सैकड़ों डिग्री सेल्सियस होता है, उन खंभों का आलिंगन करवाया जाता है। इससे आत्मा का शरीर जल जाता है। आत्मा उस पल को याद करके रोती है जब उसने अवैध संबंध बनाया था। फिर भी यमराज के दूतों का दिल नहीं पिघलता और वे बार बार उससे दहकते लौह स्तंभ का आलिंगन करवाते हैं। दोस्तों, कुछ लोग गुरुओं की पत्नियों और उनकी बेटियों को बुरी नजर से देखते हैं, उनके प्रति यौन संबंध बनाने के बारे में सोचते हैं। जो व्यक्ति काम भावना से पीड़ित होकर गुरु की पत्नी का मान भंग करता है, उसे इस महापाप की भयंकर सजा मिलती है। मनुस्मृति के अनुसार ऐसे व्यक्तियों को मृत्यु के बाद नर्क में उनके सिर पर जलते लोहे से योनि का चिन्ह बना दिया जाता है। कभी कभी यही चिन्ह अगले जन्म में व्यक्ति के सिर पर भी नजर आता है। नर्क की आग, जिसका तापमान हजारों डिग्री सेल्सियस होता है, इन पापी लोगों को इसी आग में तपाया जाता है। उन्हें नर्क की आग में जलती हुई स्त्री की लाल मूर्ति का तब तक आलिंगन करना पड़ता है जब तक कि वह व्यक्ति आग से शुद्ध न हो जाए और उसके मन से महिलाओं के प्रति सारी बुरी भावनाएं दूर न हो जाएं। ऐसे व्यक्ति के लिए तीसरी सजा यह है कि उसे अपने गुप्तांगों को अपने हाथों से काटकर दक्षिण पश्चिम दिशा में अनंत काल तक चलना होगा, जब तक कि उसकी मृत्यु नहीं हो जाती। ऐसा व्यक्ति वर्षों तक नर्क की यातना सहने के बाद गिरगिट की योनि में जन्म लेता है। जो व्यक्ति किसी दूसरे की पत्नी या बेटी का अपहरण करता है, उसे तमिस्रा नामक नरक में सबसे बुरी सजा दी जाती है। इसमें यमदूत उसे अनेक प्रकार का दंड देते हैं। उन्हें घोड़े से चलने वाले हथियार, गदा आदि से कुचल दिया जाता है। जो व्यक्ति अपने मित्र या भाई के साथ विश्वासघात करके उनकी पत्नी के साथ संबंध बनाता है, उसे अंधता मिश्र नरक में घोर यातनाएं भोगनी पड़ती हैं।
इस नरक में वह नेत्रहीन हो जाता है और अनेक कष्ट पाता है। दोस्तों, वानर राज बाली ने अपने भाई की पत्नी को बलपूर्वक अपने साथ रखा। इस अपराध के लिए भगवान श्री राम ने उसे मृत्यु दंड दिया। इस प्रसंग पर तुलसीदास जी ने रामायण में लिखा है, अनुज बधु भगिनी सुत नारी, सुनु सठ कन्या सम ए चारी। इन्हीं कुदृष्टि बिलो की जोई, ताही बधे कछु पाप न होई। इसका अर्थ है, छोटे भाई की पत्नी, बहन, बेटे की पत्नी और बेटी सभी समान है। जो व्यक्ति उनके प्रति गलत नजर डालता है उसे मारने में कोई पाप नहीं लगता।
दोस्तों, जब भी किसी की मृत्यु होती है तो उसके परिजन शोक मनाते हैं, लेकिन जब शोक मनाया जाता है तो हम कभी नहीं सोचते कि ऐसा करके कहीं हम मृतक की आत्मा को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचा रहे। आखिर क्यों गरुड़ पुराण जैसे धर्म ग्रंथों में मृत्यु के बाद शोक करने को मना किया गया है? दोस्तों, धर्म ग्रंथों में कहा गया है कि मृत्यु एक परम सत्य है। बोलचाल की भाषा में जब किसी मनुष्य की जीवन यात्रा का अंत हो जाता है तो उसे मृत्यु कहा जाता है, जबकि हिंदू धर्मशास्त्रों में मृत्यु को अंत नहीं बल्कि मुक्ति कहा गया है और ऐसे समय में दुखी होकर विलाप करने को अनुचित बताया गया है। लेकिन दोस्तों, परिवार के किसी सदस्य की मृत्यु कोई शुभ घटना भी तो नहीं है, इसलिए जब किसी प्रियजन की मृत्यु हो जाती है तो रोना और दुखी होना यह बहुत ही साधारण बात है। लेकिन sanatan dharm के अनुसार ऐसा करना मृतक आत्मा के लिए अशुभ बताया गया है। तो आइए जानते हैं कि हमारे धर्म शास्त्रों में मृत्यु के बाद शोक करने की मनाही क्यों है। इस विषय पर भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने और गरुड़ पुराण में भगवान विष्णु ने क्या कहा है। इस वीडियो में हम धर्म ग्रंथों के उन तथ्यों को भी बताएंगे जिन्हें आज का आधुनिक विज्ञान भी सत्य मानता है। इसके अलावा किसी प्रियजन की मृत्यु पर शोक न मनाने के बारे में भगवान बुद्ध ने क्या कहा है, वह भी इस वीडियो में आगे जानेंगे। और अंत में हम आपको एक ऐसे विचित्र स्थान के बारे में बताएंगे जहां मौत के बाद मातम नहीं बल्कि परिवार के लोग ही जश्न मनाते हैं। दोस्तों, आम लोग अपने प्रियजनों की मृत्यु पर कई दिनों तक शोक मनाते हैं और यह भी देखने को मिलता है कि कुछ लोगों को किसी की मौत का जिंदगी भर के लिए सदमा लग जाता है। जिस व्यक्ति के साथ हम रोज उठते बैठते हैं, जब उनकी मृत्यु हो जाती है तब आंखों में आंसू आना स्वाभाविक है। रोना इसलिए आता है क्योंकि उस व्यक्ति से हमेशा के लिए बिछड़ जाने का दुख हृदय में घर कर जाता है, जो बार बार एहसास दिलाता रहता है कि अब मृतक व्यक्ति उनके साथ नहीं है। माया में फंसे मनुष्यों का प्रियजन की मृत्यु पर दुखी होना स्वाभाविक है, लेकिन इस दुख से आत्मा भी अछूती नहीं रहती। गीता के चौथे अध्याय और छठे श्लोक में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मैं इस संपूर्ण प्रकृति को नियंत्रित करके यहाँ मौजूद सभी प्राणियों को उनके कर्मों के अनुसार बार बार बनाता और जन्म देता हूँ। मैं उन्हें नया जीवन देता हूँ और सभी जीव अपने कर्मों के अनुसार जन्म पाते हैं। यही जीवन का सत्य है। गीता में ज्ञान देते समय श्री कृष्ण ने मृत्यु की तुलना वस्त्र बदलने से की है।
जिस प्रकार हम प्रतिदिन स्नान करके नए वस्त्र पहनते हैं तो प्रसन्न होते हैं, उसी प्रकार मृत्यु के बाद जब इस आत्मा को पिछले जन्मों के कर्मों के आधार पर नया शरीर मिलता है तो उसके लिए शोक नहीं करना चाहिए, बल्कि प्रसन्न होना चाहिए। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि आत्मा को भी अपने प्रियजनों से दूर होने का दुख होता है। यदि आप बार बार उन्हें याद करते हैं तो मृतक की आत्मा माया से मुक्त नहीं हो पाती और आपको पीड़ित देख आपसे बात करने के लिए आपके आसपास ही भटकती रहती है। आत्मा को मोह के बंधनों से मुक्त करने के लिए गरुड़ पुराण में कुछ नियमों के बारे में बताया गया है, जिनका पालन मृतक के परिवारजनों को करना चाहिए, जिससे इस दुनिया को छोड़ने वाले को शांति मिल सके। इस नियम के अनुसार परिवार के किसी सदस्य की मृत्यु के बाद उसका दाह संस्कार उसके बच्चे या उसके प्रियजन द्वारा अवश्य किया जाना चाहिए, क्योंकि दाह संस्कार की क्रिया में जब शरीर नष्ट हो जाता है तो न केवल परिवारजनों का बल्कि आत्मा का भी मोह कमजोर पड़ जाता है, जिससे आत्मा को मुक्ति पाने में आसानी होती है। आइए अब आपको मृत व्यक्ति के लिए दुखी होने पर विज्ञान का क्या कहना है वह बताते हैं। विज्ञान के अनुसार मृत व्यक्ति को हर समय याद करने से मन में उदासी और अवसाद की भावना पैदा होती है, और जब हम दुखी होते हैं तो हमारे शरीर में नकारात्मक बदलाव शुरू हो जाते हैं। शरीर में तनाव हार्मोन जैसे कॉर्टिसोल, एड्रेनालिन आदि बढ़ जाते हैं। ये हार्मोन दिल की धड़कन, रक्तचाप, श्वसन, मेटाबॉलिज्म आदि पर प्रभाव डालते हैं। अगर यह बदलाव लंबे समय तक बने रहें तो व्यक्ति के अंदर स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं पैदा हो जाती हैं। ऐसे व्यक्ति का मस्तिष्क कमजोर पड़ जाता है और निराशा में रहने के कारण अंततः अपने आप को क्षति पहुंचाने की प्रवृत्ति तक पैदा हो जाती है। दोस्तों, आइए अब आपको बताते हैं कि भगवान बुद्ध ने परिवार के सदस्यों की मृत्यु पर शोक व्यक्त करने के बारे में क्या कहा है। इस विषय पर गौतम बुद्ध से जुड़ी एक कहानी प्रचलित है। एक बार एक बूढ़ी औरत गौतम बुद्ध के पास पहुंची। उस महिला की भगवान बुद्ध में गहरी आस्था थी। महिला के पुत्र की मौत हो चुकी थी और महिला बहुत दुख में थी। महिला ने सोचा कि भगवान बुद्ध उसके बेटे को जीवित कर सकते हैं। यही प्रार्थना लेकर वह बुद्ध से मिलने गई और अपने बच्चे को वापस जीवित करने के लिए कहा। बुद्ध ने महिला की बात सुनी और कुछ देर सोचने के बाद कहा, ठीक है, मैं उसे जीवित कर दूंगा, लेकिन तुम्हें ऐसे घर से एक मुट्ठी सरसों के बीज लाने होंगे जहां किसी की मृत्यु न हुई हो। ऐसे परिवार से सरसों लेकर आना जिसने किसी की मौत का दर्द न सहा हो। महिला को लगा कि कोई न कोई परिवार तो मिल ही जाएगा जहां पर किसी की मृत्यु न हुई हो। बूढ़ी महिला गांव की ओर चल दी और घर घर जाकर पूछने लगी। वह स्त्री जब भी किसी के घर जाती तो कहती कि अगर आपके घर में कभी किसी की मृत्यु ना हुई हो तो एक मुट्ठी सरसों के दाने दे दीजिए। गांव के सभी लोगों का एक ही उत्तर था, हमारे घर में मौतें तो हुई हैं, कुछ लोग बड़ी उम्र में मर गए, कुछ समय से पहले ही मर गए। जब सभी घरों से एक ही उत्तर आया तो महिला को समझ आ गया कि बुद्ध उससे क्या कहना चाह रहे थे।
फिर जब वह बुद्ध के पास पहुंची तो उसे एहसास हुआ कि हर किसी को एक न एक दिन मरना ही है, चाहे वह कोई भी हो, इसलिए उसका शोक लंबे समय तक नहीं मनाना चाहिए। इस कहानी में भगवान बुद्ध ने संदेश दिया है कि किसी की मृत्यु पर ज्यादा समय तक शोक नहीं मनाना चाहिए, क्योंकि मरना तो सभी को है। शोक करने से वर्तमान तो खराब होता ही है, साथ ही इसका असर हमारे भविष्य पर भी पड़ता है। दोस्तों, आइए अब जानते हैं एक ऐसी जगह के बारे में जहां परिवार के किसी सदस्य की मौत पर शोक नहीं बल्कि जश्न मनाया जाता है। दुनिया में अनोखा बाली द्वीप एक ऐसी जगह है जहां मौत पर शोक नहीं मनाया जाता बल्कि त्योहार की तरह मनाया जाता है। अन्य समुदायों या स्थानों में जहां परिवार के किसी सदस्य की मृत्यु अपने पीछे असहनीय दर्द और भावनात्मक क्षण छोड़ जाती है, बाली द्वीप समूह में यह किसी उत्सव से कम नहीं है। यहाँ जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो परिवार के अन्य सदस्य नाचने गाने लगते हैं। उनका आनंद काफी लंबे समय तक चलता है। बालीवासियों का मानना है कि मृत्यु के बाद आत्मा सभी बंधनों से मुक्त हो जाती है, इसलिए परिवार के सदस्यों को उत्साहित होना चाहिए और बंधनों से आत्मा के मुक्त होने का जश्न मनाना चाहिए। ऐसा करने के पीछे उनका मानना है कि मृत्यु के बाद उनके परिवार के सदस्य की आत्मा दुनिया के सभी दर्द और पीड़ा से मुक्त हो जाती है और मोक्ष की ओर बढ़ जाती है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि मृत परिवार की मृत्यु पर शोक क्यों नहीं मनाना चाहिए, इसका जवाब आपको मिल गया होगा। अगर ये बातें आपको समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने बंधु बांधवों को शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल वैदिक ज्ञान संगम को सब्सक्राइब करें। सर्वे शुभं भवतु। आइए मिलते हैं अगली वीडियो में।